कि विपक्ष चार तारीख के बाद मुजरा करे या ना करे बॉस, लेकिन तुम ज़रूर ताता थैया करने वाले हो। जिस व्यक्ति को अपनी धर्म पत्नी का मंगलसूत्र का ज्ञान ना हो, सात फेरे लेते समय उन्होंने उनको पहनाया और आज उनको पता ही नहीं वो मंगलसूत्र कहाँ है, वो डेट कहाँ है, वो तारीख कहाँ है, तो वो दूसरे के मंगलसूत्र की क्या वैल्यू जानेगा? क्या झूठ है? अब प्रधानमंत्री जी इस बात को झूठ बोल रहे हैं कि चार तारीख के बाद जो है विपक्ष मुजरा करेगा। कितने भद्दे शब्द हैं प्रधानमंत्री जी के, सही बोल रहे हैं। और मैं एक बात और कह दूं, प्रधानमंत्री जी चमचा जिस बर्तन में पड़ा रहता है वो उसी बर्तन को खाली करता है, आपको खाली करके मानेंगे, इसलिए आप अपनी सूझबूझ से काम लीजिए, कम से कम मुंह दिखाने के लायक तो रह जाएंगे। क्या है वो? तो ऐसे लोग हमें दलीलें ना दें जिन्होंने इस देश को आज़ाद कराया है, इस देश में इतनी सुविधाएं दी हैं, सुई से लेकर आईएमटी, भागल बांध जो कोई बना नहीं सकता था। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ और जब पहला प्रधानमंत्री घोषित हुआ, प्रधानमंत्री बनने का मतलब था आदमी सुसाइड कर ले। इतनी गलत स्थिति में जब पंडित नेहरू ने एक सौ छियानवे करोड़ रुपए दान दिए थे देश के लिए। अब ये मत बोलना कि वो किसके थे, क्योंकि प्रधानमंत्री जी बहुत अच्छे परिवार से आते थे, मोतीलाल नेहरू बहुत बड़े वकील थे, अपने पैसों में से दिए थे कि देश की उन्नति हो।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए पूनम पंडित। इनसे जुड़ेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री मोदी लगातार चुनावी सभा से भाषण दे रहे हैं और उनका भाषण किस तरीके से वो दे रहे हैं वो आप लोगों ने सुना ही होगा। अभी हाल ही में भैंस चोरी, बिजली चोरी के बाद जो है प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि ये जो इंडिया अलायंस वाले लोग हैं ना, ये लालटेन वाले, ये लोग मुजरा कर रहे हैं वोट बैंक के लिए। पूनम जी, आप लोगों के ऊपर आरोप लग रहा है कि आप लोग मुजरा कर रहे हैं वोट बैंक के लिए।
देखिए, जो किए होते हैं ना उनको सामने वाला ऐसे ही दिखता है। अभी ये दस साल से मुजरा ही कर रहे थे तो इनको मुजरा ही नजर आएगा। दूसरी बात, मुजरा शब्द का जो इस्तेमाल, मुजरा क्या है? मुजरा एक उर्दू का शब्द है। जैसे आज के दौर में डांसर कह देते हैं, डांस करने वाले नृत्यांगना संस्कृत में कह देते हैं, वैसे ही उर्दू में मुजरा कह देते हैं। तो ये भी प्रधानमंत्री को मुझे बताना पड़ रहा है कि मेरे भारत की संस्कृति है कथक करना, मेरे भारत की संस्कृति है भरतनाट्यम, मेरे भारत की संस्कृति है ये। अब उनको यही नहीं पता, तो वैसे जैसे वो दस साल से मुजरा करके जनता को मूर्ख बनाने का काम कर रहे थे, सेम उनको वैसे ही नजर आ रहा है। और मैं एक बात और बता दूं, मुजरा करने वाली तवायफों ने भी, जो तवायफ थी, उन्होंने भी देश की आज़ादी की लड़ाई में अपना योगदान, अपना धन दान दिया था। सोचिए कितना बड़ा विषय है। अगर हम बात करें माफी मांगने वालों से, तो माफी मांगने वालों का योगदान नहीं है, लेकिन देश में जब आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही तो, तो तवायफों ने अपना योगदान दिया। तो सरपरी कौन हुआ? माफी वीर हुए कि तवायफ हुई? आप बताइए।
तो हुई कि नहीं हुई?
तवायफ।
अब यही दौर है। अब मैं इतना कह देना चाहती हूँ, मेरे मुझे बेहद दुख है, बेहद शर्म के साथ मैं इस बात को कह रही हूँ कि ये भाषा एक सड़क छाप व्यक्ति की नहीं है, देश के प्रधानमंत्री की जो पहली कुर्सी पर बैठा हुआ है। जब देश का राजा इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करे, इतना तो बरेली के बाजार में झुमका नहीं गिरा जितना प्रधानमंत्री की भाषा का स्तर गिरा हुआ। और फिर आम जनता क्या करेगी, नौजवान युवा क्या करेंगे, मीडिया क्या करेगी, नौजवान महिलाएं क्या करेंगी? फिर आप किस पे काबू कर सकते हैं? फिर आप कैसे किसी की भाषा को नियंत्रण करने के लिए रोक सकते हैं जब आपकी भाषा ऐसी हो? इसका मतलब जो कोई छीन करके, झपट करके सत्ता को हासिल करता है बिना मेहनत के, हमने सत्ता हासिल की मेहनत करके, सत्तर साल सरकार रही मेहनत करके, इन्होंने छीन करके, छीन झपट करके, खरीद फरोख्त कर करके जो सत्ता को हासिल किया, तो उनका ये भय और ये डर, ये शब्द बयां कर रहे हैं।
ये भी है ना कि प्रधानमंत्री मोदी को भी तो गालियां पड़ी हैं। आज प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि मैं तो अब गाली प्रूफ हो गया हूं, जैसे कि बुलेट प्रूफ जो है क्या नाम शीशा वगैरह होता है ना, वैसे मोदी जी गाली, गाली प्रूफ हो गए। इतनी लोगों ने उनको गाली दी है।
देखिए देखिए, जब वो मुस्लिमों में जाते हैं तो मुस्लिमों से उनका नाता हो जाता है, बांग्लादेश से उनका नाता हो जाता है, चुनावी प्रचार करने के लिए जाते हैं, वैसे हिंदू मुस्लिम देश में कराते हैं, उसको रोकने के लिए कोई उपाय नहीं करते हैं। ठीक, उधर जा कर के जब किसान बैठा होता है बॉर्डर पे तो सरदारों को खालिस्तानी बताते हैं वोट मांगने के लिए, अब वो सरदार के बेटे हो जाते हैं। ऐसे ही अपने आप को सनातनी कहते हैं, माँ गंगे ने बुलाया, दो हज़ार चौदह से अभी तक वहाँ पहुँचे नहीं है, ना साफ सफाई ना कुछ वहाँ पे कराया। और यहाँ तक कि बनारस की यूनिवर्सिटी में एक बेटी का बलात्कार किया गया, IT cell के तीन लड़कों ने गन पॉइंट पे बलात्कार किया, उस बेटी से तक मिलने नहीं गए हैं, प्रोटेस्ट करने से रोक रहे हैं बनारस यूनिवर्सिटी में। तब इनको सब चीजें याद आती है कि मैं महिलाओं का मंगलसूत्र, बात मंगलसूत्र से लेकर के घूम के गलियारों में मटन की और बात आ गई मुजरे तक, है ना। मोदी माँ से मोदी घूम गए, मंगलसूत्र मटन और फिर लास्ट में मुजरे पर। देखिए देखिए, हाँ वो मैं भूल गई, चलिए मैं भी, वो भी मैं ही आ रहा है मछली, ठीक।
मछली भूल गए।
अब कोई मुजरा करे या ना करे, लेकिन ये जरूर ताता थैया करने वाले हैं भाजपा वाले चार तारीख के बाद में।
हम्म। कहीं ऐसा नहीं हो कि आप लोगों के जमानत जब्त हो जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी का कॉन्फिडेंस लेवल जो है दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है उनका।
देखिए देखिए वो कॉन्फिडेंस, देखिए जो वो कॉन्फिडेंस लेवल जो बढ़ता है, आप अभी चौथे चरण का चुनाव हुआ था तो इनकी ही पार्टी के एक सांसद ने कहा कि हमारा तो चुनाव हो गया खत्म, हम तो बन गए, हमारी तो सरकार बन गई, क्योंकि हमारा चौथ-, चौथे चरण में सब कुछ अच्छा हो गया, बेहतर हो गया, इनके एक पार्टी के सांसद ने कहा।
हाँ। हाँ।
और जो इनका लेवल बढ़ रहा है, जूम करके जरा कैमरे पे दिखाइएगा इनका लेवल कैसे और क्यों बढ़ रहा है। ये देखिए, ये ईवीएम की चोरी करते हुए इसमें से बैलेट पेपर की पर्ची, वो सॉरी पर्चियां निकाली गई हैं ईवीएम से, पूरा जूम करके दिखाइएगा, और वो दूसरे थैले में पर्चियां भरी जा रही हैं। ठीक, ये इस तरीके के वीडियो पाली लोकसभा के अंदर, राजस्थान में पाली लोकसभा में जो किया गया है, अ, पाली लोकसभा में, अ, पांच मशीनों को अधिकारी निर्वाचन आयोग का लेकर के गया है, अपने घर पर चुरा करके पकड़ा गया, फिर मुकदमा दर्ज कराया है इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी ने। पाली लोकसभा की मैं बात कर रही हूँ। तो वो जो ओवर कॉन्फिडेंस है वो इन सब चीजों के ऊपर है।
हम्म।
लेकिन आप लोग आप लोग ये कह रहे हैं कि हम सरकार बना रहे हैं।
प्रूफ के साथ मैं दिखा रही हूँ।
आप आप आपने ये
देखिए, हम सरकार बना रहे हैं, लेकिन इसी तरीके से इनकी चोरी नहीं रुकी तो आप क्या कहोगे? क्या करोगे?
लेकिन लेकिन जब आपकी सरकार बनेगी तो पटाखे तो पाकिस्तान में फूटेंगे।
क्यों? अच्छी बात है, भारत में अगर सरकार बनती है तो आप बात कर रहे हैं पाकिस्तान की, मैं तो चाहती हूँ जब शोर ज़ोर शोर से सरकार आए तो एशिया के बारह देशों में पटाखे फूटने चाहिए। जब इंडिया गठबंधन की सरकार आए एशिया के बारह देशों में सब जगह पटाखे फूटने चाहिए। खुशी की बात है, देश की उन्नति की बात होनी चाहिए, देश की शिक्षा की बात होनी चाहिए, देश में स्वास्थ्य सुविधाओं की बात होनी चाहिए। अब तुम्हारे जैसे पत्रकार नहीं होने चाहिए कि बैठे हैं, एक आदमी को इंटरव्यू करने का मौका मिला भारत के प्रधानमंत्री को तो पूछता है कि आम काट के खाते हो कि चूस के खाते हो। अरे तुम्हें मौका मिला प्रधानमंत्री से सवाल करने के लिए तो आप देश के लिए सवाल करो कि रुपया इतना क्यों गिर रहा है, डॉलर इतना हाई क्यों है, नौजवान युवा जो हैं वो रोज़गार पे क्यों नहीं है, कैसे पकौड़े तल रहे हैं, टेंपू चला रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, एमबीए करे हुए छात्र, रोज़गार दो उन्हें।
तो ये भी तो पूछा गया था कि आप तो ये भी तो पूछा गया।
किसान आत्महत्या कर रहा है, आज तक भी स्वामीनाथन रिपोर्ट आयोग लागू नहीं किया आपने, और आंदोलन को 2022 में उठाया देश के किसान आंदोलन को आपने यही कह करके कि उस दिन का हमें समय दीजिए, दो कदम पीछे सरकार हटी है, बिल वापस लिए और दो कदम आप हटिए और हम स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू कर देंगे, यही कह करके ना आप उनके लिए कीजिए। बेटियों को नंगा घुमाया गया मणिपुर में, औरैया में, हाथरस में बेटी को बलात्कार करके मार दिया गया, और ब्रजभूषण जैसा आरोपी घूम रहा है खुला आजाद हवा में सांस ले रहा है, और आप उसके बेटे को टिकट देकर चुनाव लड़ा रहे हैं। रेवन्ना रेड्डी जिसके पास तीन हजार से ज्यादा वीडियो मिली, महिलाओं की गंदी गंदी वीडियो बनाने वाला व्यक्ति कार्यकर्ताओं की, वो विदेश भाग गया आपके जमाने में। माल्या भी विदेश भाग गए हैं, कितने नीरव मोदी विदेश भाग गए हैं, कितने बड़े रईस जिन्हें आप रईस कहते हो और सरकार को सरकार पैसा देती है, ये डर के भागे हैं।
तो ये सब तो मोदी जी के डर से भाग गए हैं ना।
कह रहे थे आप तो काला धन वापस लाएँगे विदेश से, ये डर के भागे हैं। आपने देश का धन लुटा दिया वहाँ पर उनको, और आप कहते थे कि मैं लाऊँगा, मैं तो दाऊद को भी लाऊँगा, क्यों नहीं लाए आप फिर? आप ही तो कहते थे।
तो अभी हाथ नहीं आया मोदी जी के।
अच्छा अच्छा, अब सारे जितने थे,
जिस दिन मोदी जी के हाथ पे आएँगे तो सूली पे चढ़ा देंगे मोदी जी।
अच्छा देखिए, जो जब चौकीदार ही चोर हो तो कोई हाथ नहीं आने वाला है, समझ गए आप?
चौकीदार चोर है।
बिल्कुल चौकीदार चोर है, चौकीदार ही चोर है।
कहते हैं चौकीदार तो चौकन्ना एकदम पैनी नज़र है।
चौकन्ना, चौकन्ना अगर होता तो तीन हजार चार हजार से ज्यादा चाइना ने बॉर्डर पे घर बना लिए हमारे। चौकन्ना अगर होता, अगर चौकन्ना होता चौकीदार तो इतने कर्जा देश का लेकर के भागे सारे के सारे इनके जमाने में। बताइए, चौकन्ना अगर होता जिन्होंने आ, क्या बोलते हैं, गुजरात में जब दंगे हुए थे उनकी जांच पड़ताल करने वाले जो अधिकारी जिन्होंने क्लैरिफिकेशन दे दिया उनको बड़े बड़े पदों पर बिठा दिया। अगर चौकन्ना होते तो ऐसा होता इस देश में।
आप लोग कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी इंटरव्यू नहीं देते हैं। अभी देखिए लगातार जो है कई पत्रकार, कई न्यूज़ चैनल्स को जो है प्रधानमंत्री मोदी ने इंटरव्यू दिया। अभी रूबिका लियाकत को भी दिया, पूछ रही थी कि आप थकते क्यों नहीं हैं।
देखिए, जिस महिला की आप बात कर रहे हैं, आप उसको किस श्रेणी में गिनते हैं?
हम्म।
आप उनको पत्रकार मानते हैं?
निष्पक्ष कहते हैं वो अपने आप के कहती हैं।
अच्छा उनको नहीं अच्छा वो खुद कहे। देखिए, जो खुद कहता वो वो तथ्य नहीं होता। जो जनता आपको बोलती है वो होता है। सबको पता है रूबिका लियाकत को क्या बोला जाता है, क्या बोला जाता है, सबको पता है इस देश में क्या बोला, पत्रकार नहीं बोला जाता है, गोदी मीडिया बोला जाता है, ठीक है।
क्या बोला? पत्रकार बोला जाता
और दूसरी बात, जब देश में जनता का इतना बड़ा आंदोलन हुआ तो ऐसे पत्रकारों को रुकने टिकने तक नहीं दे रहे थे किसान, क्योंकि सबको पता है चमचागिरी करने आई है सरकार की बैठ करके, तो ऐसे थोड़ी होता है।
लेकिन राहुल गांधी के भी जो है जवान आजकल जो है मतलब फिसलते जा रहे हैं वो चमचा चमची बोल दे रहे हैं पत्रकारों को।
देखिए देखिए बिल्कुल सही शब्द बोले हैं।
अच्छा नहीं लगता है ना।
देखिए, क्या इस बात में बिल्कुल झूठा है कि चार चमचे आकर के स्पीच लिख रहे हैं और चार उनको वायरल कर रहे हैं? क्या झूठ है? अब प्रधानमंत्री जी इस बात को झूठ बोल रहे हैं कि चार तारीख के बाद जो है विपक्ष मुजरा करेगा। कितने भद्दे शब्द हैं प्रधानमंत्री जी के, सही बोल रहे हैं। और मैं एक बात और कह दूं, प्रधानमंत्री जी चमचा जिस बर्तन में पड़ा रहता है वो उसी बर्तन को खाली करता है, आपको खाली करके मानेंगे, इसलिए आप अपनी सूझबूझ से काम लीजिए, कम से कम मुंह दिखाने के लायक तो रह जाएंगे कि आप प्रधानमंत्री जी थे एक दौर में, तो आप चमचों के चक्कर में ज्यादा मत आइए।
कह रहे हैं कि
मुझे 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 फिक्र हो रही है अपने प्रधानमंत्री की।
आपको क्यों फ़िक्र हो रही है?
अरे मेरे देश के प्रधानमंत्री हैं भाई, संवाद संवैधानिक तौर से मैं उनका सम्मान करती हूँ, उम्र में भी बड़े हैं, उस लहजे से भी सम्मान करती हूँ। मेरे प्रधानमंत्री का विदाई समारोह अच्छा होना चाहिए, भव्य होना चाहिए।
हम्म। लेकिन ये तो आपके सपने हैं ना वो ये मतलब कहते हैं कि ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं।
देखिए, मेरे सपने भारत को उन्नति बनाने का, मेरे सपने नौजवान ड्यूटी पर हो, जॉब पर हो, कलम हाथ में हो। मेरे सपने कि वो जो भारत से हमारे नौजवान रोजगार ना मिलने की वजह से विदेश जा रहे हैं, अपने देश में रोजगार हो तो विदेश जाने की ज़रूरत ना हो। मेरे सपने कि जिन बेटियों को नंगा घुमाया गया उनको इंसाफ मिले। एन वीरेन मुख्यमंत्री मणिपुर वाले का इस्तीफा होना चाहिए था, अभी तक इस्तीफा नहीं लिए हैं प्रधानमंत्री जी, ठीक ना महिला मंत्रिमंडल में बैठी हुई होने लिए है। ठीक, दूसरी बात, मेरे सपने किसानों की उन्नति हो, मेरे सपने देश विकसित हो, मेरे सपने जो शिक्षा पर टैक्स लगाया भारतीय जनता पार्टी ने, जो टैक्स लगाया पूरे वर्ल्ड में कहीं शिक्षा पर टैक्स नहीं लगा।
मान लीजिए मान लीजिए
कटर, रबड़, पेंसिल, कॉपी, किताब, ज्योमेट्री बॉक्स, बैग, बस्ता, इन पे सब पे टैक्स लगा दिया, वो टैक्स फ्री हो। मेरा मेरा सपना है कि स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू हो। मेरा सपना है किसानों की आय दुगनी हो। मेरा सपना है कि किसानों का कर्जा माफ हो, बिजली का बिल हाफ हो, महिलाओं के लिए एक लाख रुपए जो सालाना होने चाहिए, जो युवाओं के लिए पाँच हजार करोड़ का जो एक फंड रखा जाए जिससे कि नौजवान अपना कोई बिजनेस कर सके, है ना, ये हो, ये होना चाहिए।
चलिए मान लीजिए कि अगर जनता आपको जो है इस बार जिता देती है तो दूल्हा कौन बनेगा? देखिए ये एनडीए में दूल्हा एक ही है मोदी जी और इधर की तरफ़ आ जाए इंडिया में तो कई सारे दूल्हा हैं।
देखिए देखिए
राहुल गांधी है उधर mamtabanerjee है नीति ये क्या बोलते हैं तेजस्वी यादव है किसको दूल्हा बनाएँगे?
देखिए, हमारी पार्टी के पास नेताओं की कोई कमी नहीं है, पहली बात। हमारे गठबंधन के पास नेताओं की कमी नहीं, एक अकेला बन के थकेला घूमता है पूरे जगत में कि मैं मैं मैं, हम इनकी तरह नहीं है कि जी ट्वेंटी बस दो दो ही लोग मेन है, बाकी सारे ज़ीरो है। हमारे यहाँ सबको तवज्जो दी जाती है, सबका सम्मान किया जाता है। हमारे प्रधानमंत्री जो होंगे आ, हमारे आ, इंडिया गठबंधन के वो मल्लिकार्जुन खड़गे भी हो सकते हैं राहुल गांधी भी हो सकते हैं ठीक है। और इंडिया गठबंधन में जो और तमाम टीम है उनमें से भी कोई एक व्यक्ति हो सकता है। ऐसा नहीं है कि किसी पे मोहर लग गई है। तो हमारे पास नेताओं की कमी नहीं भाजपा में नेताओं की कमी है इसलिए भाजपा कांग्रेस हो गई है। सारे के सारे हमारे वाले गए
मतलब आप चाहते हैं कि हिंदुओं की प्रॉपर्टी को कब्जा करके मुसलमानों को दे दिया जाए, यही चाहते हैं आप?
हम ये चाहते हैं इस देश में जिसको जितना अधिकार मिला है वो बराबर का अधिकार है उस हिसाब से देश की व्यवस्था चलती रहे।
कह तो रहे हैं ना मोदी जी, दे, देश के बड़े बड़े जो बीजेपी के लीडर है वो क्या ये कह रहे हैं कि, कि मुसलमानों,
उनकी क्या कहने की? वो तो ये कह रहे थे दो करोड़ रोज़गार देंगे वो तो ये कह रहे थे कि बेटियों को अच्छी शिक्षा सुविधा देंगे स्वास्थ्य सुविधाएँ देंगे और सुरक्षा भी देंगे बेटियों के बलात्कार हो रहे हैं।
योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं कि ये लोग
अंकिता भंडारी भूल गए क्या आप?
नहीं, हम तो याद रखते हैं सब कुछ, लेकिन योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं ना कि ये लोग यहाँ पे जो है शरिया कानून लाना चाह रहे हैं, यानी कि जो बहू बेटी है सबको घर में बंद कर करके।
फिर भूल गए? उनको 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 कहने से हो जाएगा क्या? चार साल की बच्ची की हत्या हो गई बलात्कार हो करके मुरादनगर के खिमावती गाँव में। क्या योगी जी आए वहाँ पर? चुनाव प्रचार से फुर्सत नहीं उनको अपने? क्या है? अभी की बात है चुनाव के टाइम में। जब पहले चरण का चुनाव था, लोकसभा प्रत्याशी गाजियाबाद के लिए हम वोट मांग रहे थे, तब की बात है मुरादनगर की है। क्या है वो? तो ऐसे लोग हमें दलीलें ना दें, जिन्होंने इस देश को आज़ाद कराया है, इस देश में इतनी सुविधाएँ दी हैं, सुई से लेकर आईएमटी, भागल बाँध जो कोई बना नहीं सकता था। उन्नीस में जब देश आज़ाद हुआ और जब पहला प्रधानमंत्री घोषित हुआ, प्रधानमंत्री बनने का मतलब था आदमी सुसाइड कर ले। इतनी गलत स्थिति में सर, जब पंडित नेहरू ने एक सौ छियानवे करोड़ रुपए दान दिए थे देश के लिए। अब ये मत बोलना कि वो किसके थे, क्योंकि प्रधानमंत्री जी बहुत अच्छे परिवार से आते थे, मोतीलाल नेहरू बहुत बड़े वकील थे, अपने पैसों में से दिए थे कि देश की उन्नति हो। ये तो दस रुपया ना दे, ये तो राम मंदिर का चंदा खा गए।
कौन?
कौन? सरकार के लोग, भाजपा के लोग। अयोध्या, ये क्या बोलते हैं आपको, अयोध्या भूमि का तनक सी देर में 18 मिनट में कितना वो कर दिया था इन्होंने, अठारह हजार करोड़ की, अट्ठारह सौ करोड़ की बेच दी, अट्ठारह करोड़ की जमीन, सारे के सारे लिप्त, किसी का दामाद जमीन ले रहा है वहां पे, किसी का भैया ले रहा है, किसी का चाचा, किसी का ताऊ, किसी के मामा का लड़का, किसी के बूबी का लड़का, सारे भाजपा के नेताओं के वो रिश्तेदार जमीन ले रहे हैं वहां पे।
आप विरोध कर रहे हैं लेकिन आपको मोदी जी के जैसा प्रधानमंत्री नहीं मिलेगा फिर कभी भी।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं मिलेगा, गौर कीजिएगा, क्योंकि इस दौर में बेटियों को नंगा घुमाया गया, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। किसानों को बॉर्डर पे बैठना पड़ा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। किसानों की हत्या हुई, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। चाइना ने तीन हजार घर बना लिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे सत्ता में। जितने भगोड़े सारे के सारे व्यापारी भागे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे इस देश में। शिक्षा पर टैक्स लगा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। अभी मध्य प्रदेश में एक बेटी का बलात्कार हो गया, रिपोर्ट नहीं लिखने के लिए उनको आगाह किया गया कि रिपोर्ट नहीं लिखवाना, अगर लिखवाओगी तो तुम्हारी हत्या कर दी जाएगी। उसके भाई की हत्या हो गई तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। दलित के ऊपर पेशाब किया जा रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। और आदिवासी के ऊपर पेशाब किया जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। वाल्मीकि समाज की बेटी का बलात्कार हो गया, एम्स में बेड तक नहीं दे रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। अरुण वाल्मीकि की हत्या हो गई थाने में आगरा में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। और इस देश का रुपया गिरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। इस देश का मान सम्मान गिराया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। बिल्कुल सही कह रहे हो आपकी, बिल्कुल नहीं थे, क्योंकि हमारा देश जब प्रधानमंत्री एक अर्थशास्त्री हुआ करते थे तो हमारा देश अमेरिका की तुलना कर रहा था, और आज हमारा देश भूटान, पाकिस्तान, बांग्लादेश इनकी तुलना कर रहा है। ये नहीं है कि आप जा करके जो मुंह में आ रहा है बोले जा रहे हो, एक संवैधानिक पद पे हो। और मैं बता दूं, जितने भी आका बैठे हुए हैं इनके, जितने भी प्रवक्ता बैठे हुए हैं, सिर्फ उतना ही मुंह खोलते हैं जितना आका की ऊपर से आदेश होती है। दूसरे के मंगलसूत्र की वैल्यू वो जान सकता है। जब एक बार हमारा पड़ोसी देश से युद्ध हो रहा था तो पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने अपने सारे जेवरात दिए थे कि आप लड़िए, और भी जरूरत पड़ेगी और भी देंगे, कुछ भी करिए, युद्ध जीतना चाहिए, और जीत हुई थी। ये होता है। एक सौ छियानवे करोड़ रुपए दिए थे नेहरू जी ने जब देश आजाद हुआ था।
मोदी जी नहीं देते हैं तो मोदी जी भी देंगे कभी ऐसा सिचुएशन हो गया, दे ही रहे हैं, अपना वक्त दे रहे हैं।
अच्छा, वो तो अपनी माँ के गहने चुरा के भाग गए थे, ये बयान है उनका, मेरा बयान नहीं है, माफ कीजिएगा।
अठारह अठारह।
ये तो अपनी माँ के गहने चुरा करके भागे, जो अपनी माँ को ही नहीं बख्श रहे हैं तो वो देश को क्या बख्शेंगे, सोचिए।